Hello friends, I Vinod Yadav welcome you all again on my YouTube channel vinchemistry। जैसे कि आपके सामने है, आज मैं आपके लिए केमिस्ट्री Quiz 9th लेके आया हूँ N.T.S.E point of view से, और ये सेम चैप्टर की है, 10th class का जो हम कर रहे थे एसिड बेस एंड साल्ट्स, और ये चैप्टर की आखिरी Quiz होगी आपके लिए। ठीक है, रूल्स बार बार बताने पड़ रहे हैं, रूल्स वैसे ही हैं जैसे इससे पहले क्विजेस में आपके सामने आए हैं। आपके सामने स्क्रीन पे पहले क्वेश्चन आएगा, फिर उसके मैं चार ऑप्शंस बोलूँगा, उसके बाद आपको 10 सेकंड का टाइम दूंगा, तब तक आप अपने ऑप्शन को चूज़ कर लीजिएगा और उसके बाद मैं उस क्वेश्चन का सही आंसर आपके सामने रख दूंगा। तो हम स्टार्ट करते हैं इंटरेस्टिंग Quiz को, केमिस्ट्री Quiz नंबर 9th। Okay, ये पहला question, the ants sting contains option A acetic acid, formic acid, sulphuric acid, none. आपका टाइम शुरू होता है अभी। और इसका बिल्कुल सही आंसर है फॉर्मिक एसिड। ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कई बार, हनी बी और रेड एंट्स खासकर जो होती हैं उनकी स्टिंग में कौन सी एसिड होती है, फॉर्मिक एसिड। ठीक है, और जो येलो वास्प होता है उसके क्या आता है, वो बेसिक नेचर का होता है उसका स्टिंग। ठीक है, ध्यान रखना चीज़ों को। Now question number 2 आपके सामने, the pH of fresh milk is option A 5.5, 6.5, 7.5, 7.0। आपका टाइम शुरू होता है अभी। और इसका बिल्कुल सही आंसर है 6.5। ओके, तभी तो जो मिल्क मैन होता है, जो खासकर सिटीज़ में जो बारह बारह बजे तक दूध बेचते हैं, वो फ्रेश मिल्क में बेकिंग सोडा क्यों मिला के लाते हैं, ताकि इस दूध का पीएच और नीचे ना चला जाए और दूध खट्टा नहीं हो जाए। बेकिंग सोडा मिलाने से दूध का एल्कलाइन नेचर हो जाता है, जिसकी वजह से वो तीन छः सात घंटे तक भी fresh, fresh in the sense I mean to say कि उसका पीएच मेंटेन रह सकता है। Is that clear? Now question number 3 आपके सामने आ रहा है अभी। तो ये आपका question number 3, if hydrochloric acid is poured on eggshells, a gas seems to be come out. You have to identify the gas. Option A, sulfur dioxide gas. Option B, HCl gas. Option C, carbon dioxide gas. Option D, sulfur trioxide gas. आपका टाइम शुरू होता है अभी।
और बिल्कुल सही आंसर है कार्बन डाइऑक्साइड गैस। क्यों? क्योंकि एग शेल में मेटल का कार्बोनेट होता है और जब कार्बोनेट किसी एसिड से रिएक्ट करता है तो CO2 gas ही बाहर निकलेगी। ठीक है जी। ना आपका अगला क्वेश्चन आपके सामने, question number fourth, the pH of a solution of acid is 4, then you have to calculate its concentration in terms of molarity. Is that clear? Option A 4.0, 0.4, 0.0001, 0.001. आपका टाइम शुरू होता है अभी और इसका बिल्कुल सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी 0.0001। कैसे पता चला? देखिए आपको एसिड दे रखी है सब, अब इस क्वेश्चन में एसिड कौन सी दी है तो कुछ उन्होंने बताया नहीं, तो मोनोबेसिक एसिड है ये मान के चलेगा आप लोग, ठीक है। तो जो एसिड का पीएच है वही उसके हाइड्रोनियम आयन का पीएच है, तो हाइड्रोनियम आयन का पीएच 10 की पावर कितना हो जाएगा, माइनस फोर, समझिए। जब हाइड्रोनियम आयन की कंसंट्रेशन 10 की पावर माइनस फोर है तो उसके ऊपर जो नेगेटिव पावर का मैग्नीट्यूड है वही उसने क्वेश्चन में दे रखा है 4 आपको, इस वजह से इसका आंसर मैंने सी बताया आपको, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आपके सामने, pH value of gastric juice, lemon juice, milk of magnesia and sodium hydroxide solution respectively are 2.2, 1.2, 10, 14, 1.2, 2.2, 14, 10, 1.2, 2.2, 10 और 14, 2.2, 1.2, 14 और 10। आपका टाइम शुरू होता है अभी। ये तो देखिए फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, आपको लर्न करना है, ठीक है जी। इसका सही आंसर है 1.2, 2.2, 10 और 14। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट होगा अभी। ये है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने, identify the wrong statement. Option A, higher the hydronium ion concentration lower is the pH value. Option B, universal indicator is used to जज how strong a given acid or base is. Option C, as the pH value increases from 7 to 14, it represents increase in the hydronium ion concentration in the solution. उसके बाद आपका option D, value less than 7 on the pH scale represents a basic solution. Is that clear now? आपका टाइम शुरू होता है अभी।
और इसका बिल्कुल सही ऑप्शन है डी। क्या है? आपको पता है ना कि अगर पीएच सात से कम है तो तो एसिडिक सोल्यूशन होता है। अब कुछ बच्चे अगर सी में कंफ्यूज हैं तो उसको भी क्लियर कर देता हूँ। देखो कह रहा है कि पीएच की वैल्यू सेवन एट नाइन टेन होते हुए फोर्टीन तक जाती है, तो जो हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन है वो क्या होती जा रही है, टेन की पावर माइनस सेवन, टेन की पावर माइनस एट, टेन की पावर माइनस इस तरीके से, तो वो इंक्रीज हो रही है आपकी। क्लियर हो गया आपको ना? आपका क्वेश्चन नंबर सेवन आ रहा है आपके सामने। The dark red colour appears on the universal indicator if a drop of a solution is dropped in it. वो कह रहा है कि यूनिवर्सल इंडिकेटर के ऊपर जो कलर आ रहा है वो डार्क रेड आ रहा है कोई सोल्यूशन डालने पर, तो आपको सोल्यूशन का नेचर चेक करना है। Option number A neutral, option B basic, option C acidic, option D amphoteric. आपका टाइम शुरू होता है अभी। और इसका बिल्कुल सही आंसर है एसिडिक, क्योंकि देखो यूनिवर्सल इंडिकेटर पे जो डार्क रेड कलर होता है या ग्रीनिश तक आते आते, जैसे dark red, light red, pink, greenish, yellow etcetera, तो वो किसमें आता है, वो आपका एसिडिक में आता है। और उसके बाद आपका ब्लूनेस आनी शुरू हो जाएगी ना, और लास्ट तक वो जाएगा वॉयलेट कलर तक, वो बेसिक हो जाता है आपका, ये ध्यान रखना, ठीक है ना। ये बुक से आप चेक कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने, ये असर्शन रीजनिंग का क्वेश्चन आपका, क्लियर, ध्यान से पढ़िएगा इसको। The flower of hydrangea plant turns to pink in the presence of potassium hydroxide, जो एक बेस है। दूसरा क्या कह रहा है, flowers of hydro hydrangea plant, sorry गलती से लिख दिया, the flowers of hydrangea plant are usually pink which turn blue in the presence of a base. Option number A, assertion is wrong, reason is correct, both assertion and reason are correct and R is the correct explanation of a assertion. C, assertion is correct, reason is wrong, both assertion and reason are wrong. आपका टाइम शुरू होता है अभी। और बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर, इसका सही आंसर है option number C. Is that clear now? इसमें ए करेक्ट है, बी गलत है, ये ध्यान रखना, क्योंकि जो फ्लावर्स के जो पेटल्स होते हैं वो बेसिक सॉइल के अंदर आपके पिंक होते हैं, और यहाँ पे क्या बता रहा है, ब्लू बता रहा है, ये ध्यान रखना इसको, ठीक है। Now question number ninth, on passing carbon dioxide gas in excess in aqueous solution of sodium carbonate, the substance obtained is option A sodium hydroxide, sodium bicarbonate, Sodium carbonate decahydrate, sodium carbonate monohydrate. आपका टाइम शुरू होता है अभी। और इसका बिल्कुल सही आंसर है सोडियम बाइकार्बोनेट। ठीक है, ये आपकी बुक से ही लिया गया क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर नाइन, आपका अगला क्वेश्चन आपके सामने है। The solution of a colourless salt in water shows pH of 9. The salt would be sodium chloride, sodium nitrate, sodium acetate, ammonium acetate. आपका टाइम शुरू होता है अभी। और इसका बिल्कुल सही आंसर है सोडियम एसीटेट। कैसे पता चला? देखो इसका पीएच 9 है, 7 से ज़्यादा है, तो बेसिक साल्ट है। अब देखो जो ऑप्शन ए में जो सोडियम क्लोराइड आपको दिया गया है वो कैसा साल्ट है? न्यूट्रल साल्ट है। अगला भी न्यूट्रल साल्ट है। क्यों ये दोनों न्यूट्रल साल्ट क्यों है? क्योंकि इन दोनों में स्ट्रॉन्ग एसिड है, स्ट्रॉन्ग बेस है। अब थर्ड वन वाले में क्या है? सोडियम हाइड्रोक्साइड तो स्ट्रॉन्ग बेस है, पर जो एसीटेट आया ना ये कहाँ से आया? ये आपका है एसिटिक एसिड से, जो वीक एसिड है, इसकी वजह से साल्ट कैसा? बेसिक साल्ट है। और लास्ट वाले में देखो अमोनियम हाइड्रोक्साइड से अमोनियम आयन है जो वीक बेस है, और एसिटिक एसिड से एसीटेट आया है, तो वीक बेस और वीक एसिड का साल्ट भी न्यूट्रल ही होगा, इस वजह से इसका आंसर सी है आपका। Is that clear now? Now question number eleventh आपके सामने, Aqua regia composition is option A concentrated nitric acid and concentrated hydrochloric acid in the ratio three is to one, concentrated sulfuric acid and concentrated nitric acid in the ratio three is to one, concentrated hydrochloric acid and concentrated nitric acid in the ratio three is to one, और ये इनमें से कोई भी नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अभी। और आपका बिल्कुल सही आंसर है concentrated hydrochloric acid and concentrated nitric acid in the ratio three is to one. Is that clear now? Okay, now question number twelfth आपके सामने आ रहा है अभी। The sour milk, curd and fatigued muscles contains option A oxalic acid, tartaric acid, lactic acid और एसिटिक एसिड। आपका टाइम शुरू होता है अभी।
और इसका बिल्कुल सही आंसर है लैक्टिक एसिड। ठीक है जी। ना आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है question thirteenth, the colour of bleaching powder is option A white, B dull white, light yellow, brown. आपका टाइम शुरू होता है अभी। और इसका बिल्कुल सही आंसर है it is of light yellow colour. ठीक है जी, ये आपकी बुक से क्वेश्चन लिया गया था। Question number fourteen, while preparing carbon dioxide gas in the laboratory you will pour hydrochloric acid on which substance? Option A pieces of zinc, option B particles of copper sulphate, option C pieces of marble, option D ammonium chloride. आपका टाइम शुरू होता है अभी। और इसका बिल्कुल सही आंसर है पीसेस ऑफ मार्बल। चाहे तो रिएक्शन आप कर सकते हैं रफ कॉपी में। मार्बल का केमिकल फॉर्मूला होता है calcium carbonate C A C O three, और उस पर आपने डाला हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी C A C O three plus H C L. लंबी और बाद क्या क्या लिखोगे, कैल्शियम क्लोराइड बनेगा C A C L two plus water plus C O two gas, और आपने सी ओ टू गैस की तो बात कर रहा था ऊपर क्वेश्चन में। ठीक है जी। ना क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपके सामने, Identify the pH of a basic substance. Option A 4, option B 6, option C 7, option D 10। तो बहुत आसान क्वेश्चन है, आपका टाइम शुरू होता है अभी। और बिल्कुल सही आंसर कौन सा है, 10। जो 4 और 6 पीएच है वो तो एसिड के हैं, और 7 किसका पीएच है, न्यूट्रल का, तो एक बचा जो 7 से ज़्यादा 10, इस वजह से इसको डी आंसर दिया गया। ठीक है ना, आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है question number sixteenth, pH of a solution is 0, the nature of this solution is option A acidic, basic, neutral, amphoteric. आपका टाइम शुरू होता है अभी। और इसका बिल्कुल सही आंसर है एसिडिक, क्योंकि भाई 7 से तो कम ही है ना 0, तो एसिडिक ही होगा, सीधी सी बात है ना। आपका अगला क्वेश्चन आपके सामने question number seventeenth, The difference in the number of crystalline water molecules in a molecule of gypsum and a molecule of plaster of Paris is option number A five by two, option number B three by two, option number C two by three, option number D one by two. आपका टाइम शुरू होता है अभी। और इसका बिल्कुल सही आंसर है three by two. What is the formula of gypsum? C S O four point two H two O, यानी इसमें दो है क्रिस्टलाइन वाटर के molecule. And what is the formula of plaster of Paris? C S O four point half H two O. तो just minus two minus half, you get your answer as three by two. Okay, now next question is question number eighteenth. Identify a double salt. Option A potassium nitrate, option B Glauber salt, option C blue vitriol, option D potash alum. आपका टाइम शुरू होता है अभी। और बिल्कुल सही आंसर है इसका पोटैश एलम। कि हिंदी में क्या आता है पोटैश एलम? फिटकरी। फॉर्मूला क्या होता है? K two S O four A L two S O four whole thrice, यानी दो साल्ट का कॉम्बिनेशन है ये। बाकी के जो पोटेशियम नाइट्रेट है उसमें एक ही तो साल्ट होता है के एन ओ थ्री। ऐसे ब्लू विट्रॉल में क्या होता है? C U S O four. Clear हो गया आपको? तो इस तरीके से आप थोड़ा सा याद रखना। एक मैं और डबल साल्ट बताता हूँ, मोर साल्ट भी एक होता है, वो भी डबल साल्ट ही आपका, ठीक है, ध्यान रखना इन दोनों को। ना क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आपके सामने, an oxide of metal react with both acid and base, identify the oxide. Option A sodium oxide, option number B zinc oxide, option number C potassium oxide, option number D none. आपका टाइम शुरू होता है अभी। और बिल्कुल सही आंसर आपका it is option number B zinc oxide. देखो ऑक्साइड है तो उसका या तो एसिडिक बेसिक नेचर तो होना ही होना है, और जो एसिड बेस से कंबाइन कर रही है तो मतलब एम्फोटेरिक नेचर की ऑक्साइड है वो, तो वो कौन सी है? जो आपकी जिंक ऑक्साइड, ठीक है जी। एम्फोटेरिक ऑक्साइड को ध्यान से ढंग से करके जाना है N.T.S.E exam के अंदर। Now question number twentieth, chemical name of baking soda is option A sodium carbonate, option B sodium chloride, option C sodium bicarbonate, option D sodium hydroxide. आपका टाइम शुरू हो रहा है अभी।
और बिल्कुल सही आंसर है इसका सोडियम बाइकार्बोनेट NaHCO3, ध्यान रखना इसको, ठीक है जी। Now question number twenty first आपके सामने, metal A react with water to give B, okay, B is used for white washing, तो बी तो कंपाउंड हो गया, फिर B is used for white washing, on heating B give C, C reacts with water to give back B, you have to identify A, B and C. Hint उसने देखो सेकंड स्टेटमेंट दे रखी है, B is used for white washing. Option number A, it is A calcium, B calcium oxide, C calcium hydroxide. Option B calcium oxide, calcium और calcium hydroxide, calcium, calcium hydroxide और calcium oxide, calcium oxide, calcium hydroxide और कैल्शियम। आपका टाइम शुरू होता है अभी, चलिए। और इसका बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन सी। क्यों? देखो बी की हिंट उसने क्वेश्चन में दे दी, बी को हम व्हाइट वॉशिंग में इस्तेमाल करते हैं, तो व्हाइट वॉशिंग में किसका इस्तेमाल करते हैं हम? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का करते हैं। पर जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बी में दो जगह दी है, सी और ए और बी तो वैसे ही कैंसिल हो गए हैं, ठीक है। सी और डी में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बीच में दिया हुआ है बी की जगह। अब ए जो है वो मेटल कह रहा है और डी में मेटल का कंपाउंड कैल्शियम ऑक्साइड आपको दे रहा है, तो इस वजह से ऑप्शन वैसे ही कैंसिल हो गया डी वाला। तो एक बचा ऑप्शन सी, कैल्शियम ए है, बी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है और सी जो है वो क्या है? Calcium oxide. कैसे बताया इसने सी कैल्शियम ऑक्साइड? वैसे भी जब आप, उसने कहा है कि जब बी को हीट करेंगे, यानी जब आप कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को हीट करेंगे तो इसमें से पानी का मॉलिक्यूल बाहर निकल जाएगा। जब पानी का मॉलिक्यूल बाहर निकल गया तो क्या बचेगा? सी ए ओ। इस वजह से इसका आंसर सी है आपका, ठीक है। Now next question, question number 22, pH paper is separately dipped into two different solutions X and Y. The color of pH paper turns pale green in solution X and blue in Y. आपको X और Y को पहचान करनी है। Option A water and sodium hydroxide, option B sodium hydroxide and water, option C hydrochloric acid and sodium hydroxide, option D sodium hydroxide and hydrochloric acid. आपका टाइम शुरू होता है अभी।
वो बिल्कुल सही आंसर है वाटर एंड सोडियम हाइड्रोक्साइड। उसके लिए बात ध्यान रखिएगा, देखो पीएच पेपर थोड़ा सा येलो सा कलर, पेल ग्रीन सा कलर या लाइट ग्रीन सा कलर न्यूट्रल सॉल्यूशंस में देता है। तो न्यूट्रल सॉल्यूशन एक पानी तो दे रखा है इन्होंने एक्स की जगह, क्लियर हो गया। और ब्लूनेस आती है उसकी बेस के अंदर, किसमें आती है? बेस पे। तो बेस ही तो है आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड, तो इसलिए एक्स और वाई क्या क्या है? वाटर जो कि न्यूट्रल है, सोडियम हाइड्रोक्साइड जो कि बेस है, ध्यान रखना इसको, ठीक है जी। Now question number 23, if somebody is stung by a honey bee then the most probable remedy will be option A vinegar, option B water, option C solution of baking soda, option D none. आपका टाइम शुरू होता है अभी। और इसका बिल्कुल सही आंसर है सॉल्यूशन ऑफ बेकिंग सोडा, क्योंकि देखो विनेगर में तो एसिड ही होती है, और पहले क्वेश्चन में मैंने कहा था कि आंट भी तो एसिड ही डालती है, तो एसिड से एसिड तो न्यूट्रलाइज होगी नहीं, और पानी का भी कोई असर नहीं होगा एसिड के उसके ऊपर, इस वजह से जो बेकिंग सोडा बेस है जो उसको न्यूट्रलाइज कर देगा आराम से, ठीक है। Now next question number twenty fourth, after passing electric current through a concentrated aqueous solution of sodium chloride by means of a battery, so due to current the nature of the solution will become option A acidic, option B basic, option C neutral, option D amphoteric. आपका टाइम शुरू होता है अभी। और बिल्कुल सही आंसर है बेसिक। क्यों कह रहा हूँ, स्टेटमेंट को ध्यान से देखिए, ये क्लोर एल्कली प्रोसेस ही तो करवा रहा है। NaOH plus water, current pass किया, क्या क्या बन रहा था? NaOH, Cl2 gas और हाइड्रोजन गैस। तो मेन तो उसमें NaOH ही था जिसने उस सोल्यूशन को क्या बना दिया, बेसिक बना दिया। क्लियर हो गया। ये क्लोर एल्कली प्रोसेस को ही बड़ा करके एक्सप्लेन कर दिया एक तरह से, थोड़ा दिमाग लगाना था इस क्वेश्चन में आपको। Now question number twenty fifth, what is the action of litmus on dry ammonia gas? Option A blue to red, option B red to blue, option C orange to red, option D no action. आपका टाइम शुरू होता है अभी।
और बिल्कुल सही आंसर है इसका नो एक्शन। क्यों? देखो लिटमस, उसने कहा भाई एक्शन ऑन ऑफ लिटमस, तो उसने लिटमस सॉल्यूशन तो कुछ कहा नहीं है, तो आप लिटमस पेपर मान के चलेंगे। इसमें क्या मान के चलें? लिटमस पेपर मान के चलना आप लोग, ठीक है। तो लिटमस पेपर भी ड्राई है अगर उसने कुछ दिया नहीं तो, और फिर अमोनिया गैस को ड्राई दे रहा है, तो ड्राई लिटमस के ऊपर ड्राई अमोनिया गैस जो बेसिक सोल्यूशन होता है उसका कोई असर तो होना नहीं है। अगर यहाँ पे लिटमस सोल्यूशन कह देता तो आप रेड टू ब्लू को टिक कर देते। क्लियर हो गया? इस वजह से इसका आंसर मैंने डी आपको बताया है, ध्यान रखना इसको, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स आपके सामने है। The compound of sodium metal used in soda acid fire extinguisher is option A sodium hydroxide, option B sodium carbonate, option C sodium bicarbonate, option D sodium chloride. आपका टाइम शुरू होता है अभी। और बिल्कुल सही आंसर है सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है जी। जब सोडियम बाइकार्बोनेट और सल्फ्यूरिक एसिड का रिएक्शन कराते हैं एक्सटिंग्विशर के अंदर, तब CO2 gas produce होती है जो आग बुझाने के काम आ जाती है, ठीक है। आपकी बुक में से लिया गया था question. Now question number twenty seventh, what are the reactants used in chloralkali process for the formation of sodium hydroxide? Option A sodium carbonate and water, option B sodium chloride and water, option C sodium carbonate and sodium bicarbonate, या hydrogen gas and chlorine gas. आपका टाइम शुरू होता है अभी। और बिल्कुल सही आंसर है सोडियम क्लोराइड एंड वाटर। अभी ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन में हमने डिस्कस किया था आपके सामने एक्वस सोडियम क्लोराइड सॉल्यूशन, ठीक है जी। Now question number twenty eighth, the Solvay process is used to prepare option A sodium hydroxide and baking soda, option B baking soda and washing soda, option C washing soda and sodium hydroxide, या washing soda and chlorine gas. आपका टाइम शुरू हो रहा है अभी। और इसका सही आंसर है baking soda and washing soda, ठीक है जी। नाउ आपका अगला क्वेश्चन आ रहा है, सेकंड लास्ट क्वेश्चन है twenty ninth, what is the other name of ammonia soda process? Option A chloralkali process, option B Solvay process, option C rock salt process, option D bleaching process. आपका टाइम शुरू हो रहा है अभी।
और इसका बिल्कुल सही आंसर है it is Solvay's process. ठीक है, इसकी पहली स्टेप में तो हमारा दो कंपाउंड बनते हैं, अमोनियम क्लोराइड और बेकिंग सोडा। ठीक है, उस अगली स्टेप में फिर क्या होता है, बेकिंग सोडा को हीट करते हैं तो वॉशिंग सोडा बनता है। फिर वॉशिंग सोडा के अंदर 10 पानी के मॉलिक्यूल ऐड कराते हैं, प्रॉपर वॉशिंग सोडा बनता है N A two C O three point ten H two O. और आपकी Quiz का आखिरी क्वेश्चन आज का, What are the pH values of distilled water and common salt solution? Option A 7 and 9, option B 6 and 7, option C 0 and 7, option D 7 and 7। और आपका टाइम शुरू हो रहा है अभी। और बिल्कुल सही आंसर है 7 एंड 7। क्यों भाई, पानी तो है ही न्यूट्रल, और जो कॉमन साल्ट NaCl है वो, वो भी न्यूट्रल साल्ट है, तो न्यूट्रल्स का पीएच क्या बताया 7। क्लियर हो गया, इस वजह से आंसर है डी 7 एंड 7। तो this is all about chapter number 2, acid bases and salts. I had discussed 4 quizzes with you people. अगर आपको इंटरेस्टिंग लगा और ये लेक्चर अच्छा लगा तो please like this lecture, share this lecture among your friends and subscribe my channel if you have joined me first time. Okay, thank you very much.